नमस्कार आप देख रहे हैं दैनिक भासकर उत्राखंड यूपी, मैं हूँ आपके साथ अकांक्षा थापा आए डालते हैं एक नजर उत्राखंड और यूपी की खबरों पर बॉलिवूर अभिनेता हेमंत पांडे ने त्रिवेंद सरकार को दी नसीहत कहा बंद हो कोरोना जाज के नाम पर उत्पीडन गुरुवार को मुंबई से दिरादून पहुंचे अभिनेता हेमंत पांडे का जॉली ग्रांट एरपोर्ट पर यात्रियों की परिशानी को साजह किया एक वीडियो सोशल प्राटफॉर्म पर वाइरल हो गया है इस वीडियो में हेमंत ने उत्राखंड घूमने आ रहे यात्रियों को कोरोना जाज के नाम पर हो रही फॉर्म भरने से संबंधी परिशानी का जिक्र किया हेमंत ने कहा कि यदि परिट को को इस तरह से टॉर्चर किया जाएगा तो परिटन कारुबार कैसे चलेगा खालिद मंसूरी बोले पच्वाद दून शेतर को नशा मुक्त करना हम सब कदाइत्व विकास नगर के खालिद मंसूरी ने युवा को संदेश देते हुए कहा कि जीवन में हर कोई कही न कही बहग जाता है लेकिन हमें अपने आपको नशे से मुक्त रखना है उन्होंने कहा कि उनकी टीम लगातार प्रयास कर रही है कि उनके शहर से नशाब बिलकुल पूरी तरह से चला जाए खानपूर विधायक कुमर प्रणफ चैंपियन का कथित ओडियो वाइरल वाइरल ओडियो में विधायक ABVP एक पतादिकारी से लस्कर डिग्री कॉलेज में PG कक्षाओं की स्विक्रिति को लेकर कथित तौर पर अभधर भाषा का प्रयोग कर रहे है डिग्री कॉलेज जिन में UG स्तर पर और कक्षाएं शुरू करने एवं PG कोर्स शुरू करने की मांग को लेकर ABVP ने करीब दो सब्ता तक आंदोलन किया था बाद में उच्च शिक्षा राज्य मंत्री, डॉक्टर धन सिंग रावत ने उनकी मांग मान ली और ABVP ने आंदोलन खत्म कर दिया RD और FD के नाम पर धोकादड़ी कर हडपे 22 लाग RD और FD के अधिक ब्याज देने का जहांसा देकर लोगों से 22 लाग के ठगी की गई कैंट कोतवाली पुलिस ने मामले में कमपनी के CMD समित 9 लोगों पर धोकादड़ी का मुकदमा दर्च किया है Special Task Force की जाच के बाद ही मुकदमा दर्च किया गया डिल्ली और गुरुगराम के लिए Volvo बसे चली Roadways ने डिल्ली और गुरुगराम के लिए Volvo बसों का संचालन्ज शुरू कर दिया है पहले दिन बहुत कम यात्रियों ने सफर किया एक बस में 12 और दूसरी में 10 यात्री दिरादून ISBT से सवार हुए यात्रियों के संख्या बढ़ने पर ही Roadways बसों की संख्या भी बढ़ाई जाएगी मैं कांशा थापाव आपसे विदा लेती हूँ जाने से पहले याद रखें मानफता की प्रगती महिलाओं के सशक्तिकरण के बिना अधूरी है आज की महिलाएं सिर्फ घर ग्रहस्ती को सम्हालने तक ही सीमित नहीं बलकि हर शेत्र में उन्होंने अपनी उपस्तिती दर्ज करा दी है उन्हें आत्मनिर्भर और स्वतनत्र होने का हक है अन्य खबरों के लिए देखते रहिए दैनिक भासकर उत्राखन यूपी धन्यवाद